दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको भारत के सबसे खतरनाक और प्राकृतिक रूप से बहुत सुंदर राज्यों के बारे में बताने जा रहे हैं। यहाँ पर रहने वाले लोग ऐसी ऐसी चीजें खाते हैं जिसके बारे में आप लोग कभी सोच भी नहीं सकते। ये सारी चीजें आप नागालैंड के बारे में देखकर हैरान रह जाएंगे। नागालैंड भारत के उत्तर पूर्वी इलाके के आखिरी छोर पर बसा खूबसूरत राज्य है। ये राज्य अपने आदिवासी प्रकृति के लिए विश्व भर में प्रसिद्ध है। यहाँ के जंगल दुनिया के शानदार जानवरों से भरे पड़े हैं। नागालैंड का क्षेत्रफल लगभग सोलह हजार वर्ग किलोमीटर में फैला है और क्षेत्रफल के हिसाब से नागालैंड भारत में 25वें स्थान पर रहता है। नागालैंड में 100 से ज्यादा जनजाति के लोग रहते हैं और सभी की संस्कृति के साथ मान्यताएं बिल्कुल अलग हैं। दोस्तों, यदि हम यहाँ की आबादी की बात करें तो इस राज्य में बाईस लाख अस्सी हजार तक जनसंख्या रहती है। नागालैंड में कुल मिलाकर 11 जिले हैं। एयरन टू जांगा यहाँ का सबसे बड़ा जिला है, पर जब बात राजधानी की आती है तो यहाँ की राजधानी कोहिमा कहलाती है। भारत में नागालैंड इकलौता ऐसा राज्य है जहाँ की राजभाषा अंग्रेजी है, जिसके विपरीत कुल मिलाकर 15 से ज्यादा अलग अलग भाषाएं बोली जाती हैं। आइए बात करते हैं नागालैंड के इतिहास के बारे में। तो दोस्तों, पहले नागालैंड को नागालैंड्स ओंगुसांगा के नाम से जाना जाता था। फिर साल 1961 में इस राज्य का नाम बदलकर नागालैंड रख दिया गया और 1 दिसंबर उन्नीस को नागालैंड को पूर्ण रूप से राज्य होने का दर्जा मिल गया। यहाँ पर 20% भूमि पर सिर्फ और सिर्फ जंगल है। खाने की बात करी जाए तो यह राज्य भारत के दूसरे राज्यों से काफी अलग तरह का खाना पसंद करता है। यहाँ के अधिकांश मूल निवासी मांसाहारी हैं, जो सबसे ज्यादा मछली और मांस खाते हैं। नागालैंड में वो मांस भी खाए जाते हैं जिन्हें भारत के दूसरे राज्य के लोग बिल्कुल खाना पसंद नहीं करते। दोस्तों, आपका अगर दिल मजबूत है तभी आप नागालैंड के dimapur market में विजिट करना, और इसकी वजह है यहाँ पर कुत्तों का मांस खुलेआम मिलता है। लोग यहाँ से खाने के लिए चूहे ले जाते हैं। मेढक तो यहाँ पर चिकन की तरह खाया जाता है। टपों में भर भर कर बेचने के लिए मेढक भेजे जाते हैं। घोंघे का मांस, सांप का मीट, सफेद जिंदा चूहे का मीट, फ्राई चूहे थैली में बंद छोटे मेढक का पैकेट, केकड़े का मीट, सेब, कबूतर, खरगोश, बतख और यहाँ पर न जाने कितने ही प्रकार के कीड़े मकोड़े बिकते हैं। पर हाँ, यहाँ ये सारी चीजें यहाँ की कुछ विशेष प्रकार की जनजातियाँ ज्यादा खाती हैं। सांप तो रोल बनाकर खाए जाते हैं। dimapur market में सोच भी नहीं सकते उस जानवर का मीट यहाँ आपको आसानी से मिल सकता है। इसीलिए अगर आपका दिल मजबूत हो तभी आप dimapur market जाना। इसके विपरीत इस मार्केट में दूसरी तरफ आपको बिल्कुल हरी ताजी सब्जियाँ, यहाँ के शुद्ध मसाले, फल भी मिल जाएंगे। यहाँ के लाल मिर्च भी काफी ज्यादा प्रसिद्ध है। भूर झुलकिया यहाँ की सबसे तीखी मिर्च है जो सिर्फ और सिर्फ नागालैंड में ही पाई जाती है और इसका नाम Guinness book of world record में भी दर्ज किया गया है। दोस्तों, हर साल नागालैंड 1 दिसंबर से लेकर 10 दिसंबर के बीच हरिबाल त्योहार का आयोजन करता है और आपको नागालैंड की संस्कृति देखनी है तो इस त्योहार से बेहतर कुछ भी नहीं। तरह तरह के पकवान, लोक नृत्य और सदियों पुरानी कहानियां इस त्योहार का महत्वपूर्ण हिस्सा है। नागालैंड के 88% आबादी ईसाई धर्म को फॉलो करती है। इसी के साथ 8.7 हिंदू और 2.5 मुस्लिम लोग यहाँ पर रहते हैं। नागालैंड में चार रेलवे स्टेशन हैं, जहाँ पर सबसे प्रसिद्ध दीमापुर में स्थित है और एकमात्र एयरपोर्ट भी दीमापुर में ही है। नागालैंड में सबसे ज्यादा कोयला, चूना, आयरन, निकल, कोबाल्ट और संगमरमर पाया जाता है। यहाँ पर रहने वाले पचासी परसेंट तक पढ़े लिखे लोग होते हैं। संस्कृति से जुड़े मूल निवासी अपने पैरों में करे पहनते हैं ताकि उन्हें पेड़ों पर चढ़ने में आसानी हो। किसी दूसरे राज्य की तुलना में यहाँ पर तीन गुना ज्यादा त्योहार मनाए जाते हैं। इसी वजह से नागालैंड को त्योहारों की धरती कहते हैं। अस्सी परसेंट लोग खेती से जुड़े हैं, जो गेहूं, चावल, मक्का, दाल, तंबाकू की खेती करते हैं। और खेती के साथ नागालैंड में विदेशी लोग भी घूमने आते हैं, क्योंकि यहाँ गर्मी काफी कम रहती है और सालाना बीस सेंटीमीटर बारिश भी हो ही जाती है, जबकि सर्दी में तापमान चार डिग्री तक ही रहता है। और हाँ, क्या आप लोगों को पता है कि यह जगह दीमापुर में देखने लायक बेहतरीन जगहों में से एक है, जैसा कि नाम से पता चलता है। यह स्थान आपको एक ही स्थान पर तीन अलग अलग झरनों को एक साथ नीचे गिराने का अद्भुत दृश्य पेश करता है। यह फॉल सेथिकीमा गांव में स्थित है। झरने दो सौ अस्सी फीट ऊंचे हैं। यहाँ पर आप इन्हें देखने के अलावा यहाँ पर ट्रैकिंग का आनंद भी उठा सकते हैं। यह एक ट्रैकिंग पॉइंट भी है जो आपको एक अलग एक्सपीरियंस प्रदान करता है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया हो तो इसे ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।